सो हे गाइस कैसे आप सब लोग? होप आप सब लोग बढ़िया होंगे। मैं भी बढ़िया हूँ और आ चुका हूँ एकदम लेटेस्ट वीडियो के साथ। सो इस वीडियो में हम बात करेंगे 2021 सॉरी 2022 की सारी की सारी जितनी भी super hero related movies oblique series आने वाली। तो पहले अपन मूवीज़ के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आने वाली है बैटमैन, दी बैटमैन, ना कि सिर्फ बैटमैन, दी बैटमैन आने वाली। सो, पहले मॉर्बियस आ रही थी, बट दिक्कत है ये कोविड की वजह से उसको कर दिया गया है पोस्टपोन। तो सबसे पहले आ रही है द बैटमैन, जो कि मार्च में रिलीज़ होएगी, जो कि मतलब एपिक जाने वाली है। भाई साहब ट्रेलर ने तो आग लगा दी है, अब इसमें रिलीज़ होने के बाद क्या ही आग लगाएगी पता नहीं। तो एक अप्रैल को आएगी मॉर्बियस, जो कि मतलब स्पाइडरमैन नो वे होम के बाद जिसके लिए आ, हम एक्साइटेड है। फिर आएगी मल्टीवर्सल लेवल की movie Doctor Strange in the Multiverse of Madness मई में। भाई साहब इस मूवी के लिए मैं सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। इस साल की मेरे लिए सबसे बेस्ट मूवी होने वाली है, अगर अच्छी जाती है तो, और बुरी जाती है तो हो गया कल्याण। फिर जुलाई में आएगी थॉर लव एंड थंडर। भाई साहब थॉर फोर, थॉर थ्री मेरी फेवरेट मूवी उसमें से एक है मार्वल की, तो थॉर फोर के लिए तो मैं हूँ ही सुपर एक्साइटेड। उसके बाद आएगी जुलाई में ही ब्लैक एडम। भाई साहब Dwayne the Johnson Johnson's Dwayne the Johnson का ब्लैक एडम भाई साहब।
फिर अक्टूबर में आएगी Spiderman across the Spider-Verse, जो कि बहुत एपिक होने वाली है। स्पाइडरमैन नो वे होम ने रिकॉर्ड ब्रेक कर ही दिए। स्पाइडरमैन the Spider-Verse भी बहुत एपिक गई थी, तो उसका पार्ट टू तो भाई साहब जाएगा ही एपिक। भाई साहब स्पाइडर वर्स अब लोगों को पसंद आ रहा है तो भाई साहब आएगा। फिर आएगी एक और मल्टीवर्सल लेवल की मूवी दी फ्लैश। सो इस मूवी को भी अपन एपिक मान सकते हैं। डीसी की तरफ से मल्टीवर्सल लेवल की मूवी आ रही है, मार्वल की तरफ से डॉक्टर स्ट्रेंज टू आ ही चुकी है, होगी इस समय तक, तो अपन को पता होगा कि क्या ही है कंपटीशन करना पड़ेगा दी फ्लैश को। दी फ्लैश को डॉक्टर स्ट्रेंज टू से कंपटीशन है डायरेक्ट। सो होप ये अच्छी जाए। बट जो अभी रिसेंट में र्यूमर आया है कि भाई साहब दी फ्लैश में ज़ैक स्नाइडर का सारे कलाकारी को मिटा दिया जाएगा और ये कचरा सारा कंटिन्यू किया जाएगा, तो ये बहुत ही गलत होने वाला है। अगर ये होता है तो पूरा का पूरा डीसी बर्बाद हो जाएगा अगर ये होता है असल में तो। सो उम्मीद करते हैं कि ऐसा कुछ ना ही हो। ज़ैक स्नाइडर की सारी मूवीज़ क्योंकि एपिक थी, और बल्कि ज़ैक स्नाइडर की जस्टिस लीग टू आ ही जाए, और मैन ऑफ स्टील टू भी चाहिए।
सो होप करते हैं कुछ अच्छा ही होगा। सो इसके बाद आएगी Black Panther Wakanda Forever. So भाई साहब चैडविक बोसमैन की डेथ के बाद जो ब्लैक पैंथर का क्या इतिहास रहने सॉरी क्या फ्यूचर रहने वाला है पता नहीं। सो, उम्मीद करते हैं कि इसमें कुछ अच्छा एक स्टोरी लाइन दिखाए। हाइप तो है इसकी क्योंकि किसी को पता नहीं है कि अब ब्लैक पैंथर का फ्यूचर क्या है क्योंकि उसका एक्टर ही नहीं रहा है तो मार्वल ने बोला है कि रिकास्ट नहीं करेंगे। सो उम्मीद करते कुछ अच्छा ही करेंगे मार्वल वाले फिर और ब्लैक पैंथर की स्टोरी को बहुत ही अच्छी तरीके से आगे ले जाया जाएगा और ये मूवी भी वन ऑफ द ग्रेट होने वाली है। उसके बाद आएगी Aquaman and the Lost Kingdom. So ये भी एक डीसी की तरफ से सीक्वल है तो उम्मीद करते हैं कि ये सीक्वल भी अच्छा जाए। फिर साल का एंड करेगी डीसी की ही तरफ से एक और मूवी बैट गर्ल। तो अभी जो रूमर की मैंने बात की थी द फ्लैश के टाइम पर, उसी रूमर के मुताबिक ये जो बैट गर्ल होने वाली है ये डीसी का मेन बैटमैन बनेगी। व्हाट द हेक, ये अगर ये सब होता है तो बहुत गंदा मजाक है ये। सो, इसी के साथ सारी मूवीज़ ख़त्म होती है। फिर अगर सीरीज़ की बात करें तो सीरीज़ की भी शुरुआत करेगी डीसी की ही सीरीज़ पीस मेकर। सो जैसे मूवीज़ की शुरुआत करी डीसी की द बैटमैन ने, मूवीज़ का एंड किया बैट गर्ल ने डीसी की ही, और सीरीज़ की भी स्टार्ट कर रही है पीस मेकर डीसी की तरफ से। तो अगर सीरीज़ की बात करें तो पीस मेकर सबसे पहले आने वाली है। द सुसाइड स्क्वाड में पीस मेकर दिखा तो नहीं, इसमें दिखेगा, उम्मीद करते हैं। उसके बाद मार्वल की तरफ से सीरीज़ आएगी। डिज्नी प्लस आने के बाद मार्वल सीरीज़ ऐसे दे रहे हैं जैसे भाई साहब क्या ही बात करें, बस भर भर के सीरीज़ दो। तो मार्वल की सीरीज़ आएगी मार्च में मून नाइट के नाम से। तो मून नाइट की सीरीज़ आने वाली है भाई साहब, एपिक होने वाली है वो भी, क्योंकि भाई साहब उसका पहला टीजर ही कितना तगड़ा गया था। इसके बाद आएगी अम्ब्रेला अकेडमी बाय नेटफ्लिक्स, जो कि बहुत एपिक जाएगी क्योंकि रिसेंटली मैंने इसके दो सीज़न देखे हैं जो कि बहुत एपिक थे, आगे का भी एपिक जाएगा। स्टोरी बहुत एपिक जा रही है, पता नहीं आगे क्या होगा, बस अच्छा ही जा रहा है। इसके बाद आएगी शी हल्क बाय मार्वल, और ये भी बहुत एपिक जाएगी कॉज इसमें भाई साहब वोंग है, फोर्थ वॉल ब्रेक करेगी शी हल्क, तो भाई साहब बहुत ही एपिक जाएगी यार, के भी अलग एक बट ये ये इससे ज़्यादा एपिक सीरीज़ आ चुकी होगी तब तक मून नाइट। इसके बाद आएगी जून में द बॉयज़. भाई साहब ये मतलब इसका फर्स्ट सीज़न बहुत एपिक था, फर्स्ट टू सीज़न बहुत एपिक निकले हैं, आगे भी बहुत ही एपिक जाने वाला है मेरे हिसाब से। फिर आएगी द बॉयज़ के बाद जुलाई में स्ट्रेंजर थिंग्स का सीज़न फोर। भाई साहब इसके तीनों सीज़न मेरे मेरे पर्सनल फेवरेट है और ये थोड़ी बहुत सुपर हीरो है इसलिए मैंने इस लिस्ट में कंसिडर किया है, वैसे तो ये सुपर नेचुरल टाइप है। उसके बाद इस साल का एंड करेगी जो सीरीज़ वो है मार्वल की तरफ से मिस मार्वल। इसके अलावा मेरे हिसाब से तो कोई सीरीज़ नहीं आ रही है। अगर कोई आ रही होगी तो आप कमेंट सेक्शन में बता दो। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ आपसे ऐसे ऑसम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ऑसम एंड बाय बाय।